हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में, जहां आज मैं Citadel के दूसरे एपिसोड को एक्सप्लेन करने जा रही हूं। इस सीरीज़ के पहले एपिसोड को ऑलरेडी मैंने अपने चैनल में एक्सप्लेन कर दिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे नई फ्रेश कंटेंट पाने के लिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो वीडियो की स्टार्टिंग आठ साल पहले इटली में हुए बम ब्लास्ट से होती है, जहां नाडिया को जिंदा दिखाया जाता है। नाडिया काफ़ी इंजर्ड होती है, उसके पैर में गोली लगी होती है। तभी उसे बर्नार्ड का मैसेज मिलता है कि उसने बैक स्टेप करना शुरू कर दिया है और नाडिया के पास सिर्फ दो घंटे हैं। बैक स्टेप का मतलब होता है याददाश्त को पूरी तरीके से मिटा देना, जिससे वो सब कुछ भूल जाए। नाडिया किसी तरीके वहाँ से आगे बढ़ती है तो रास्ते में उसे एक कार मिलती है, जिससे वो हेल्प मांगती है। यहाँ नाडिया बेहोश हो जाती है। नाडिया को जब होश आता है तो वो खुद को एक बिस्तर पर बंधा हुआ पाती है। असल में उस अनजान आदमी ने नाडिया को हथकड़ी से बांध रखा होता है और उसने उसके पैर में गो, लगी गोली को निकाल कर उसकी मरहम पट्टी कर दी होती है। नाडिया उसे हॉस्पिटल ले जाने को कहती है, पर वो उसे हॉस्पिटल नहीं ले जाता। नाडिया को कुछ अजीब सा लगता है। उस अनजान शख्स के हाथ में बंदूक देखकर वो समझ जाती है कि वो आदमी उसे मारने वाला है। जैसे ही वो शख्स नाडिया पर हमला करता है, नाडिया उसे बचाकर उसे जोरदार टक्कर देती है। फिर दोनों में तगड़ी फाइट होती है। नाडिया किसी तरह खुद को बचाते हुए उसे मार डालती है। तभी हम देखते हैं कि नाडिया के गले पर एक डिवाइस बीप कर रही होती है और उसे आवाज़ आती है कि तुम्हारी मेमोरी को मिटाया जा रहा है। दरअसल जब Citadel के एजेंट बहुत दिनों तक जवाब नहीं देते, उनका कुछ पता नहीं चलता, तब Citadel एजेंसी उनकी मेमोरी को मिटा देती है। नाडिया मेमोरी मिटने से पहले अपने हाथ में गो टू वेलेंसिया लिख लेती है। मेमोरी मिटने के बाद जब उसे होश आता है तो अपना पासपोर्ट लेती है और अपने हाथ को देखते हुए वहाँ से निकल जाती है। अब यहाँ से कहानी आठ साल बाद की दिखाई जाती है। मेसन अपनी बीवी और बच्ची को बचाने के लिए बर्नार्ड के साथ इस मिशन में जाने को तैयार हो जाता है। फिर बर्नार्ड और मेसन न्यूयॉर्क के लिए निकल जाते हैं। Citadel का एक्सेस Manticore के सीक्रेट टेक लैब में होता है, जहां एंट्री लेने के लिए बर्नार्ड पहले से उनके सर्वर को हैक कर मेसन की नकली आईडी बनाकर उनका डाटा फिट कर चुका होता है। फिर बर्नार्ड मेसन को जासूसों वाला सूट देता है, उसे इंस्ट्रक्ट करते हुए अंदर भेज देता है। सिक्योरिटी चेकिंग के दौरान मेसन आराम से अंदर चला जाता है। बर्नार्ड लाइन पर होता है और बताता है कि Manticore के एजेंट ने केस को 73% अनलॉक कर दिया है। उसमें टोटल सात लॉक है, जिनमें से वो पांच खोल चुके हैं। अगर पूरे खुल गए तो बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी। मेसन फ़ौरन अंदर जाता है, जहां उसे एक आदमी मिलता है। उससे लड़ते हुए मेसन उस केस को लेकर बाहर आ जाता है। मेसन को डेविक देख लेता है और पहचान जाता है कि वो जिंदा है, जबकि पूरी दुनिया के लिए मेसन मर चुका होता है। मेसन फ़ौरन बाहर आकर बर्नार्ड की गाड़ी में बैठ जाता है और फिर दोनों वहां से निकल जाते हैं। डेविक एम्बेसडर को सारी बातें बताता है। एम्बेसडर भी ये बातें सुनकर शॉक्ड हो जाती है, क्योंकि उसे भी लगा था Citadel और उसके एजेंट का नामो निशान अब खत्म हो चुका है। एम्बेसडर डेविक को उस केस और मिशन को हर हाल में ढूंढ कर लाने को कहती है। अब गाड़ी में बर्नार्ड के कहने पर मेसन उस केस में अपनी कलाई लगाता है और कलाई लगाने पर केस में मेसन नाम की आईडी अपने आप खुल जाती है। ये वही केस है जिससे पता लगाया जा सकता है कि एक्टिव एजेंट कहाँ कहाँ पर है। उस केस में कोई डिवाइस भी होती है जो एजेंट के नाम की होती है, उनमें से एक मिशन के नाम की भी होती है। उन डिवाइस को जैसे ही एजेंट अपने गले में इंजेक्ट करेंगे उनकी याददाश्त वापस आ जाएगी। डेविक उस केस को लोकेट कर लेता है और बर्नार्ड का पीछा करने लगता है। प्लान के अकॉर्डिंग ये लोग केस को लेकर वियोंग जाने वाले होते हैं, लेकिन बर्नार्ड मेसन से कहता है कि अब वो लोग वियोंग नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि मेसन जब अंदर गया था तो सबने उसे देख लिया और अब वो जान गए कि मेसन जिंदा है। अब Manticore का हर एक एजेंट उसे मारने आएगा, इसलिए अब अगर हम वियोंग गए तो वो तुम्हारे पीछे वहाँ तक आएंगे और तुम्हारे साथ तुम्हारी फैमिली को भी मार डालेंगे। इसलिए जब तक तुम Manticore के हर एक एजेंट को नहीं मार देते तब तक तुम्हें अपनी फैमिली से दूर रहना होगा। मेसन जैसे ही उस डिवाइस को अपने गले में इंजेक्ट करने वाला होता है कि तभी पीछे से डेविक उस पर गन से फायर कर देता है। गन बर्नार्ड को लगती है और वो घायल हो जाता है। मेसन को लगता है कि बर्नार्ड मर गया। ये देख मेसन बुरी तरह से घबरा जाता है। वहाँ उनसे लड़ने के बजाय एक गाड़ी लेकर दूर भाग जाता है। सुनसान जगह पर पहुंचने के बाद मेसन उस डिवाइस को देखता है जिसे देख वो हैरान रह जाता है, क्योंकि उस डिवाइस में भरा लिक्विड अब नहीं होता, पूरी लिक्विड कर गई होती है। मेसन बुरी तरीके से गुस्सा होता है, परेशान होता है, क्योंकि एकमात्र जरिया था उसकी मेमोरी वापस लाने का। तभी मेसन केस में देखता है कि उसमें एक्टिव एजेंट की सर्चिंग हो रही है, जहां उसे नाडिया के बारे में पता चलता है कि वो अभी जिंदा है और उसकी लोकेशन वेलेंसिया है। मेसन फ़ौरन वेलेंसिया के लिए निकलता है और अपनी बीवी को फ़ोन कर बताता है कि बर्नार्ड मर गया और उसे एक इम्पोर्टेंट मिशन के लिए वेलेंसिया जाना पड़ रहा है। वेलेंसिया पहुंचकर मेसन एक रेस्टोरेंट में जाता है जहां उसकी टक्कर नाडिया से होती है। मेसन नाडिया को याद दिलाने की कोशिश करता है कि वो एक Citadel एजेंट है और उसकी याददाश्त को मिटा दिया गया है, पर नाडिया को कुछ याद नहीं होता। नाडिया को लगता है कि मिशन एक पुलिस वाला है और आठ साल पहले उसने जिस आदमी को मारा था वो उसके बारे में जानकारी करने आया है। मेसन बहुत कोशिश करता है पर नाडिया को कुछ याद नहीं आता, इसलिए बर्नार्ड की तरह मेसन भी उसकी तरफ चाकू फेंकता है, पर वो चाकू नाडिया के बगल से होकर गुजर जाती है। नाडिया देखकर और भी ज़्यादा डर जाती है, इसलिए एक चाकू उठाकर उसे मारने आगे बढ़ती है। तो मेसन उसकी कलाई से उस केस को ओपन करवा देता है। केस ओपन होते ही नाडिया की आईडी खुल जाती है। मेसन बताता है कि उसके नाम की डिवाइस को जब वो अपने गले में इंजेक्ट करेगी तो उसे सब याद आ जाएगा। दोनों बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी डेवी का एक आदमी मेसन पर अटैक कर देता है, तो नाडिया पीछे से एक पेन से उस पर वार कर देती है। नाडिया ने अभी तक उस डिवाइस को इंजेक्ट नहीं किया होता है, तभी डेविक आकर मेसन को एक पंच में ही बेहोश कर देता है। नाडिया को देख वो अपनी पुरानी दुश्मनी निकालता है, उसे खूब मारता है। डेविक ये देख हैरान होता है कि नाडिया उससे मार खा रही है और पर उसे मार नहीं रही, जबकि नाडिया ऐसी नहीं होती, वो मार खाने वालों में से नहीं बल्कि मारने वालों में से होती है। अब नाडिया के पास कोई चारा नहीं होता, इसलिए वो उस डिवाइस को अपने गले में इंजेक्ट कर लेती है। डेविक जब मेसन को मारता है तो पीछे से नाडिया उस पर वार करती है, वो उस पर हावी होने लगती है, उसे धूल चटा देती है। नाडिया मेसन से कहती है कि उसे अब सब याद आ गया है कि वो दोनों Citadel एजेंट है और ट्रेन ब्लास्ट के बाद दोनों की मेमोरी मिटा दी गई थी, पर नाडिया को अभी ये नहीं पता होता है कि मेसन की याददाश्त वापस नहीं आई है। फिर दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। डेविक एम्बेसडर को फ़ोन कर बताता है कि वो अपने काम में नाकाम रहा। ये सुन एम्बेसडर और भी ज़्यादा पागल हो जाती है।
कि एक एक कर Citadel एजेंट वापस आ रहे हैं, जबकि उन्हें लगा था कि सभी मारे जा चुके हैं। सीरीज़ के एंड सीन में दिखाया जाता है कि बर्नार्ड जिंदा है और वो एम्बेसडर की गिरफ्त में है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। आगे के एपिसोड के नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।